नमस्कार, आपके साथ मैं Reena Jha Baliyan. अगर मैं आपसे ये सवाल पूछूं कि अगर आपको किसी के बारे में कुछ पता लगाना है तो आप इंटरनेट का सहारा लेंगे? नेचुरल सी बात है। अगर आपको किसी के पास्ट के बारे में पता लगाना है कि आखिर उसकी हिस्ट्री क्या थी और उस पर्सनालिटी के बारे में या फिर किसी हिस्टोरिकल प्लेस के बारे में या फिर किसी एक्टर या लीडर के बारे में अगर आपको पता लगाना हो तो आप नेचुरल सी बात है इंटरनेट पर सर्च करेंगे। और इंटरनेट पर भी सर्च करेंगे तो आप सबसे पहले खोलेंगे Wikipedia, क्योंकि Wikipedia आपको जानकारी देता है लीडर के बारे में, एक्टर्स के बारे में, हिस्टोरिकल प्लेस के बारे, बारे में, यानी कि किसी के पास्ट के बारे में और पूरी हिस्ट्री उसकी या फिर प्रेजेंट जो है वो सब उसमें डिटेल के साथ प्रेजेंट रहता है और आपको आसानी मिलती है अपने काम को पूरा करने में। अब आप सोच रहे होंगे कि अब मैं आपको आखिर Wikipedia के बारे में आज क्यों ज्ञान दे रही हूँ। दरअसल ये मैं इसलिए जिक्र कर रही हूँ Wikipedia के बारे में क्योंकि वो Wikipedia जिसका आप और हम इस्तेमाल करते हैं और हमें लगता है कि जो उसमें जानकारी दी गई है वो बिल्कुल सटीक है और आंख बंद कर हम उस पर विश्वास कर लेते हैं, वही Wikipedia आजकल कुछ दिनों से ऐसा काम कर रहा है जिसने ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि क्या वाकई जो हम आंख बंद करके विश्वास कर रहे हैं इस Wikipedia पर, क्या वो सही है? क्या वो हमें अगर जानकारी दे रहा है किसी लीडर के बारे में, एक्टर के बारे में, हिस्टोरिकल प्लेस के बारे में, तो क्या वो सही है? दरअसल माजरा क्या है, अब आप ये भी समझ लीजिए। हमने देखा था कि अभी फिलहाल राजस्थान के अंदर किस तरह से सियासी तूफान मचा हुआ है। सियासी तूफान और उसके बाद आगे क्या होगा इस पर सबकी निगाह है। और सियासी तूफान भी किस लिए मचा है वो हर कोई जानता है। अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बता देती हूँ, राजस्थान के उप मुख्यमंत्री हैं सचिन पायलट, जो मुख्यमंत्री का पद चाहते हैं। अब इसी की वजह से अब वो तलखी अपनी दिखा रहे हैं, यानी कि अग्रेशन अपना दिखा रहे हैं, और वो कांग्रेस से हटकर ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर कांग्रेस के अंदर उनकी मनोकामना पूरी नहीं होती, महत्वाकांक्षा पूरी नहीं होती है, तो वो बीजेपी का भी दामन थाम सकते हैं, जैसा कि अभी सियासी गलियारों में हलचल या फिर चर्चाएं इस तरह की चल रही है। अब आते हैं असल मुद्दे पर। दरअसल ये कहा जा रहा है कि सचिन पायलट अगर कांग्रेस से हटते हैं, किनारा करते हैं और अगर किसी दूसरी पार्टी को चूज करते हैं तो वो बीजेपी का दरवाजा सचिन पायलट के लिए खुला है। हालांकि अभी तक उन्होंने बीजेपी को ज्वाइन नहीं किया है। आप ये वीडियो, जब मैं ये वीडियो बना रही हूं, आज है चौदह तारीख, यानी कि चौदह जुलाई।
Wikipedia पर अपडेट किया गया सचिन पायलट को लेकर आज के दिन, यानी कि 14 जुलाई को Wikipedia पर अपडेट किया जाता है कि सचिन पायलट ने बीजेपी का दामन थाम लिया है। लीडर्स के कौन-कौन से लीडर्स हैं उसका भी नाम मेंशन किया गया है और 15 तारीख, यानी कि जो 15 तारीख अभी आई भी नहीं है, जिसका इंतजार हमें एक दिन करना पड़ता है, एक दिन के बाद वो 15 तारीख आएगी, वो 15 तारीख का जिक्र उसमें किया गया है कि 15 तारीख को सचिन पायलट ने बीजेपी का दामन थाम लिया है। विश्वास नहीं होता तो आप ये Wikipedia का पेज देख लीजिए। तो ये Wikipedia का पेज है जो आप देख रहे हैं, जो कि अपडेट किया गया था Wikipedia की तरफ से, ये कहते हुए कि 15 तारीख को सचिन पायलट ने दामन थाम लिया है बीजेपी का। अब फिर क्या होता है ये आपने देख लिया। थोड़ी ही देर बाद इससे डिलीट करके चेंज कर दिया जाता है, जो कि अभी प्रेजेंट में स्थिति है वो फिर से Wikipedia पर अवेलेबल हो जाता है। ये आपने समझा कि ये वो Wikipedia है जिस पर हम बिलीव करते हैं, जिसके बारे में अगर हम पढ़ना चाहते हैं किसी के बारे में तो Wikipedia का सहारा लेते हैं। अब ये पहली दफा नहीं है जब ऐसी कोई गलती या लापरवाही सामने आई हो Wikipedia की तरफ से। इससे पहले मैं आपको थोड़ा पीछे लेकर चलती हूँ। सुशांत सिंह राजपूत का मामला जो बहुत ही जोरों शोरों के साथ उठा, सुसाइड, हम सबने देखा कि ये सुसाइड का मामला सामने आया था और पूरी ही मीडिया रिपोर्ट्स जिस तरह से सामने आई थी, पूरी टाइमिंग के साथ बताया गया था कि सुशांत सिंह राजपूत ने कब क्या खाया, कब क्या पिया और कब पूरी खबर सामने आई कि सुशांत सिंह राजपूत ने सुसाइड कर लिया है। वो तमाम टाइमिंग सबके जहन में थी, सबके, सबको ध्यान थी कि कौन-कौन से टाइम पर क्या-क्या सुशांत सिंह राजपूत ने किया। थोड़ी देर दिनों बाद Wikipedia का वो आ, मैसेज जो है सर्कुलेट होता है, वायरल होता है, जिसमें ये बताया गया कि हिस्ट्री निकाली गई, जिसमें सुबह आठ बजकर छप्पन मिनट पर ही ये बताया गया था, Wikipedia पर मेंशन कर दिया गया था कि मौत का कारण सुसाइड। सुशांत सिंह राजपूत की Wikipedia को अगर सर्च मारे तो उस पर इस तरीके की जानकारी जो है मेंशन कर दी गई थी। टाइमिंग आठ बजकर छप्पन मिनट पर इसे अपडेट किया गया था। अब आप ये देखिए कि सुसाइड का जो पूरी जानकारी है वो मीडिया में भी आती है बारह एक बजे दोपहर में या फिर ग्यारह बजे भी कह कह लीजिए, लेकिन सुबह आठ बजकर छप्पन मिनट की टाइमिंग बताना Wikipedia की तरफ से वो कहीं ना कहीं सबको अचंभित कर रही है। पहले ही कैसे Wikipedia पर यह अपडेट हो जाता है, ये कहीं ना कहीं पूरा जांच का विषय है। ये दो मामले ऐसे सामने आए जिसने सबको हैरान कर दिया, सबको परेशान कर दिया। और ये बात मैं आप तक इसलिए पहुंचा रही हूं क्योंकि हम किसी पर भी आंख बंद कर विश्वास कर लेते हैं। अगर हम किसी के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो Wikipedia पर पूरी तरह से विश्वास कर लेते हैं, लेकिन यही Wikipedia किस तरह से आपको धोखा भी दे सकता है, इसीलिए आपको भी सतर्क रहने की जरूरत है। हालांकि ये जो दो मामले मैंने आपको बताए ये पूरी तरीके से जांच का विषय जरूर है, लेकिन आपको और भी ध्यान रहने की रखने की जरूरत है कि अगर आप कहीं पर किसी के बारे में पढ़ रहे हैं, Wikipedia का अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको क्रॉस चेक भी करना चाहिए, तब जाकर आपको वो जानकारी आप हासिल करें ताकि आप सेटिस्फाइड हो सके कि आपने जो जानकारी हासिल की है वो पूर्णतः सही है। लेकिन जो सचिन पायलट के बारे में ये Wikipedia पर अपडेट किया गया, अब कहीं ना कहीं सवाल लाजमी है उठने। अब देखना होगा कि कांग्रेस इस पूरे मुद्दे को किस तरह से उठाती है और इंतजार इस घड़ी का भी कि जब 15 तारीख यानी कि कल जब ये तारीख आएगी तब क्या वाकई प्रिडिक्शन कह सकते हैं, Wikipedia ने प्रिडिक्शन जो किया क्या वो सही साबित होता है या फिर नहीं। आपके इस पर क्या कमेंट्स है, Wikipedia को लेकर आप क्या समझते हैं, इस गलती को, लापरवाही को आप किस तरह से देखते हैं, जरूर कमेंट कीजिएगा। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।